दोस्तों, आपने चिकन तो बहुत खाया होगा, लेकिन आज मैं आपके लिए चिकन की एक ऐसी रेसिपी लेकर आया हूँ, जो आपने कभी नहीं खाई होगी और जितनी यूनी की ये रेसिपी है, उतनी ही यूनी की ये जगा भी है यह है द्रास एक हेली स्टेशन जो की कारगिल में है और यहां के लोग इस रेसिपी को बहुत पसंद करते हैं तो आईए आज आपको कारगिल की इस अनोखी रेसिपी को दिखाते हैं और आपको खाकरते भी बताते हैं और आपको वो जगा दिखाता हूँ यह देखो यह है असंद होटिल अच्छा तैयारी करी रहे हो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत एक्चली मैंने इनसे शाम में बात कर ली थी कि आप तैयारी करके रखना और आज ही एक्चली हम लोग आए यह लाल चौक है घ्रा वेली आये थे उसके बाद में हम लोग आगे गए पॉइंट जीरो पे और पॉइंट जीरो से फिर हम कारगिल के लिए निकले थे फाइनली हम लोग कारगिल पॉच्छे थे शाम को कुछ साथ वजे के आसपास सब बहुत लोगों ने बोला कि असम होटल का नाम लिया था फ और यह विद्व बनाते हो क्या है मजा आते हैं थो दोस्तों यह देखां अभी तो क्टिंग हो रही है लेकश हो गया तो यह अब जैसे नौ बजे का टाइम हो रहा है ना ना बज़ रहा है और बाहर मार्केट मैंने देखा आँट बज़े बिलकुल बंद रहा है एव देली एसी बंद हो जाता है कि लिंदी फोड़ता है और राट होने के बाद मार्केट पूरा बन हो जाता है इसे लेदे मेरे दुकान हमें रात को जाए है voi न किम बिल जाएगा आरा बज़े तक दी से लेट होता है ग्यारा बजी तो दोस्तों देखो इन्हों ने अभी ये सारे जो है कटिंग कर लिया है मुर्गे का अब सबसे इंपॉर्टेंट बात अपना आज बना क्या रहे हैं हम बना रहा है वोईलिंग सब्सक्राइब चिकन लिया इसको वोईलिंग अभी बनाएगा सब्सक्राइब और यह मैं हो गया यह हो गया जुष उसको बोलता है मिटन का खास बात होते हैं इसका और तेका है रही यह बहुत एस लेकिन इस्को कोई डिफेक्ट नहीं करता है अच्छा यह सर यह जो गाаз मई सब कि इसमें रखाहै। तो आगे का प्रसीजर क्या है अभी हमने सब पहले नमक डाला नहीं था नमक डाले का शुखलावा पानी में नमक डालेगा दो समुष डाल दिया नमक और इस सबजी को सिर्फ उबली बी सबजी भी बोलते हैं उसमें ना मसला है टेल है इस बिलकुल नहीं है उसमीं लसन फैस यह पियास इस चाहिए इस सब उबलेगा उगलेगा उसके बाद थोरा सा इस ब्लेक पेपर डालेगे तोरा फ्लेबर और लोड़ा सब בח हो टीक हापन भ्याज करता मीरम एफ्लेफ में गता हुआ इस ब्सक्रायन ने पैशन से अलदिया में छ्म अधर्म प्रूत कूट नहीं कुटा है ने के को इसलिए boiling dish बोले हैं हां जी हां जी ओके तो आज यह अनोखा जाइका खाके देखेंगे और यह ले लिया यह तो सू नहीं सकते सा श्यमता से हम दल दिया अच्छा तो इस मिर्ची को तो छुना ही नहीं है सुना ही नहीं सार कभी आसम जाएका तो मिलेगा हर गार में मिल दि बूली भी डाल दिया और यह है आपका special ingredient पिसले यह असम का बेंबू शूब यह कैसा होता है मतलब इसका तेस्ट मतलब बूट तेस्टी है तुरा खता है यह अंचर बने कर राकता है ना जो निकला हुआ जो बेंबू शूब है इसको आपको बिलकुल आलू जी से मिलेगा पिर हमने यह तुब टेस्टी है क्योंकि इसलिए अंचर बने कर रखता है यह दाल दिया है तो दोस्तों देखो सारी सब्जी अलग बग डाल दिये एक टमाटर को छोड़के अभी टमाटर तु बाद में तुरा बाद में दालना परेगा क्यों इसलिए हमने सोस रहे है टम पहुंचा था तब मेरे को किसी ने बोला आप लेट तक बाहर ना मत क्योंकि यहां पर भालू आता है यह वास अच्छा इतना इतना डेंजरी से उसे फिर बहुत डरता है इंदर का लोग भी बहुत रता है कोई मारने बला सी तो मारने भी तू नहीं मिलता है जानो और मारन अच्छा लीजा एक बात बताओ यहां पर आप सुभा कितने बज़े शॉक हो मेरा यह ऐसा सुख कुलने का टाइमिंग है आट बाज से लेके मोर्निंग आट बाज से लेके साम तक 11 बाज तक मेरा सुला है रहे मोर्निंग नाट से रात को 11 कोई भी आने से इधर बस दिमां दिखाओगे इसमें वार भार में जो रहा है पाकी मैं इसमें मैं प्रिवरेटर एसा बना सकते हैं बना सकता है बना सकते हैं आब बना सकते हैं आब लेग आरे सब्सक्राइब अच्छा रेडिमेट वाला है यह बहुत हलका भी और है ना चलो फाकर के देखते हैं जी सर मेरा मसला कतम अभी आपने रेडी किया है बसके अगर बॉयल आलू था बता हूं बहुत क्रिस्पी है कोई बोलता है फिर यह आप देख सकते हैं तो दोस्तों देखो इन्होंने यहा पानीपुरी लगा दिया है यहां पर हम लोग अभी कारगिल में हैं और मैं कोशिश कर रहा हूं कि इनकी शॉप का आपको हर एक आइटम दिखा दूँ अच्छा यह आपने लगाया यह ना असाम का ट्रडीशनल है और बागी यहां पर कस्ट्रमर्स बैठें तो पानीपु कि मूँ में पानी आज आएगा पिलोगा यह थोड़ा मैं वैसा सट्रेस कर रहा है जैसे आप मोमौ चट्नी देते हो ना हां थोड़ा वैसा सट्रेस्ट कर रहा है है बागी पानी सही है ज्यादा तीखा नहीं लग रहा मजी नौर्मल मतलब इतना है कि आप सहन कर पाओ ब जोमो मोमो के साथ एक रेड चक्षण याति ना वैसा को ore यहे सब्सक्रात है कि क् scrambled लेघ रहे सोमें साइव अब इन जो है यहां ले लिए उस的話 अब अजाए हम एब क्रोपार यहां कि दोनहों को मिक्स करके खाणा ते के तो लीजा अब क्या है next next कि अभी मेरा वोइलिंग सब्जी बोल हो सुका है वाँ तो रही यह भी सब्जी परक्स्का है नरम होगे सर अभी बहुत बढ़िया उसमें हमने तरमाटो डाले गा तरमाटो डाल दिया तरहीला देंगा कोई सीब होटल में जाओ नहीं मिलेगा साइ तेल नम यह तेल मसाला बिल्कुल नहीं होता है मतला है घल दी डिश है है आण जिए यह बोल हो सुका है साइग बीदिया बस यह थोड़ा आपको तेस आध हुआ पाक भी गैसा क्यों क्योंकि जाठा पागआने से टेस गी आता है तरह हलका सा घचा-खल साही जु रहाने कि यहां सकी होना चाहिए अब फ्राइ करते जारम तरहा हरा है तो फ्राइक थार में डाला है तो अधे जैसे पानी दूसरा है तरस पादी पीलो तरहा है तरहा है ज़ता है इसमें कोई जीपेंग नहीं होगा सरा बुसर मुं में जलन होता है अब को यह नब फैट गरबर अब जलन जाएगी कैसा पानी से तो नहीं जाएगी कुछ पीटा है आपके बस अब चीली खालेता हूं पहले तो एक बार तो दोस्तों यह हो चुका है पग चुका है यहां पर फिर आम ने कटा हूँ प्रीज चिकन डालेगा तो अब यह कटा हुआ चिकन जारहा है अच्छा सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दू चिकन के ना देखो यह विद स्किन है ठीक है यहां पे इन्होंने पहले स्किन को धोया अच्छे से मुर्गे को उसके बाद में आपने रोस्ट भी अधना आग पर रोस्त कि यह करके सारे इसमें डाल लिया तो इसमें यह लिवर आपको यह बता देता हूं यह जो मैंने सूप का एक बस एक चमच पी आता आखों में से पानी आगया नाख में से पानी आगया है और अबी चीनी घाने के बाद भी थोड़ा मतब अभी है मैं लगता इज सब्सक्राइब इसाल बेटाता है इज्टर में ऑनने बाच्छा है मेरा फैमिली सार में बैता है कपरा दोने के लिए फानी पूरा जाता है वाकर में आप स्राप फानी बिगा के राक कपरा पूरा माइनस साथ डिग्री आने से तो बिगा तो आइस बन जाएगा तो दोई नहीं सकते हैं तो बहुत सारी प्राउब्लम्स है यह कितना उचाहिपर है आपको पता है यह सब से दोस्तों देखो अभी मैं अभी मैं अचली ड्रास में हूँ जहां यह बतारे कि मैने सब्सक्राणा जाता है वर मैं जून में आया हूँ तो यहां पे अभी रात को बहुत जादा ठंड हो गई है और मैं मानता हूं यहां पे तकरीबाद 9 10 बिग्री होगा नोधस डिग्री में यह माइनस 20 एंट 25 चला जाता है बहुत थंडा होता है भाइसाब अब यह है हमारी रेसिपी अभी कितनी दे रूब लेगी बस यह थोड़ा के राकना था उसको बास करते करते करने बूल गया तो बस इसको 10-15 मिजे में पाख जाए का सरे ओके फिर अपनी टेबल पर लग सब्सक्राइब करते करते हाँ प्रेंग के रांप इसले तो रध नजरा नहीं आता है फिर आना पर पुछना पड़ता है कोई अच्छा होटेल काप यह पुछना पड़ता है फिर लोग पुछ पुछ के आज आता है इस तरह पुछ के आते हैं अभी हम यह कोशिश करेंगे जब हमारी वीडियो आएगी और कोई इस तरह अगर घूमने आएगा ना तो आपको ढूंडता हूँ कि अब लोग जाधा मेरा तो इधर सबसे लोग जाधा आता है अरमी बीवला सार के सबसे जाधा आवी बाला फ्राइट चिकन ग्रेवी ग्रेवी सबसे जैधा वह ब्लोक डिमांद एता है बहुत बढ़ी है तकरीबंद समें तरहीं बोई लोगा उसके बाद में हमारी प्रिश्टन को है, नहीं है वुर मेरा चलिखा के चलिख दोस्झे कातारी अcitना puta करें चलिफ मेरा एक से आ दिखा दून रहे हैं यह आगिया जी एक लैक पीश देखो बिलकुल इद इसकिन राइट यह अब यह जो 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 बर्यात थेच्छ अप खागे करें चाहूं के सब्सक्राइब अब कार्गिल कार्गिल मेमोरियल से सिर्फ साथ किलो मिट पहरे एक सिटी आता है बहुत छोटा सा सिटी इसको बोलते हैं द्रास तो द्रास में मैं अभी हूँ ने द्रास होटल लिया है और सुबा जल्दी हम लोग वार मेमोरियल के लिए निकल जाए बट उससे पहले क्यों का authentic food दिखाने के कोशिश करते हैं तो अभी में द्रास में हूँ मुझे एक SME होटल मिला जहां पर लीजा होटल है लीजा मिले और यहां मैंने कुछ लोकल से पूछा था कि मुझे कुछ authentic खाना है तो उन्होंने बोला किस तरह का authentic तो मैं कुछ चूँ यहां ज्यादा मुश्किल नहीं है लेकिन इसके जो इंग्रीदिट मिलना है वह बहुत मुश्किल है क्योंकि इसमें भूट अनौक है इंग्रीडियंट डलें एक तो जो बैंबू होता है आपने सुनाओगा एक बैंबू का पेड़ होता है इसको बोलते हैं बैंबू सूप वह वाइट कल इस लोगों को बहुत जो है तीखा पसंद है अब ज़ता देर नहीं करके इसके बारे हमाता opens बहुत बोलिया आप इसको खाकर कर के देखते हैं और इसको जो हम खाते हैं, यह उबलीवी चीज़ें हमें कम पसंद हैं, बट आज एक टेस्ट जरूर करेंगे, और आपको इसका जायका जरूर बताएं, तो यह देखो, सबसे पहले इसकी पकावट जो है, चिकन की आप देख सकते हो, कितना easily निकल रहा है, इवन यह विद स्किन आपको जो पाइख की इस पर आगया है, ठीक है, तो मैं आ रख देता हूँ, और अब लेते हैं इसका यह जो तीखा वाला जो होता है, यह वाली चीज जो बहुत खथरनाक, यह डालते है इसके उपर, ठीक है, लेकिन यह बैंबू सौक, यह लेते हैं, यह बहुत पिसलने वाली चीज है, यह कट गई है, अब ले लेते हैं, अब ले लेते हैं, लेकिन चिकन सौफ्ट है, बदब अच्छे से गल गया है, और उसके अलावा जो इसका सूप है, वो बहुत बहुत तीखा है, हमारे लिए, हलागि लोगों के लिए, यहा फिर जैसा की डीजा ने बता यहां पर भालू घूमते हैं रात को, और हमें हो चुक है, तकरीबन साधे दस बच चुक है, एक और मैं देखो, यह बाइट लेता हूं, आकि मैं आपको यहां का और बताऊंगा, मेरा जो एक्स्पीरेंस बड़ से पहले, एक और आप इसको देखो, कितना सिंपल है, ठीक ह जहां से मैं आता हूं, यह चीज़े मेरे को पसंद नहीं आनी चीए, बेट इसका जो मेन फ्लेवर है नो, वही चिली ही है, सही बोला था रीजा ने, यह चिली पीखा तो है, लेकिन इसका एक अलग फ्लेवर है, और यह आपको नुकसान नहीं करता, आप कितनी भी मिर्ची मेन मार्केट है, जहां पे इनकी शॉप आती है, जो की आसमी होटल के है, और यह थोड़ा अंदर आकर के है, तो आपको इसका लोकेशन मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उस लोकेशन से इजी ले आ सकते हो, उसके अलावा एड्रेस भी मैं दे है, बट कॉंटेक्ट दे दूगा नंबर, तो आप कॉलर के आईगा, देखो, एक यह जायका तो है इनके पास, उसके अलावा अगर आप आते हैं यहाँ पर तो आपको स्नेक्स भी मिल जाते हैं, जैसे पकोड़े यह सर्व करते हैं, और गोल गप्पे भी इनके पास होते ह हमने राजिस्तान में खाएं, दूसरे स्टेट में खाएं, उससे बहुत अलग है, थोड़ा सा चाइनीज फ्लेवर जैसा मेरे को लगा था, अच्छा था अगर आपको मेन कोर्स खाना है, थोड़ा नौर्थ इंदियन टाइप तो वो भी आपको मिल जाएगा, पनीर की सब अगर इस तरह आपको में लोग अगर इस तरह आते हैं तो बहुत सारी चीज एक्स्पीरिंस करने आते हैं, बार मेमोरियल की जो इधिया से हमारा वो ले लद्दा के बांटेन्स और वो सारा व्यू, तो इस भी थोड़ा सा ट्रडिशनल खाना चार चाम लगाने तो आपको This is it for now, अब मैं आपसे मिलूंगा किसी और दिन, किसी और नहीं जगा, किसी और नहीं जगा, किसी और नहीं जाएकिक सा, till then, be happy.